Hello everyone, welcome back to home tutor. आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं कक्षा नौ के हिंदी विषय के पद्य खंड का प्रश्नोत्तर, जिसमें कि हमने अपनी पिछली वीडियो में Kabir दास की साखी और उनके शब्द का अध्ययन किया था। तो इसी से संबंधित जो प्रश्न अभ्यास है उसे हम आज करेंगे। इसमें हम सबसे पहले Kabir की साखियों से संबंधित जो प्रश्न हैं उनके उत्तर करेंगे और इसका अगला पार्ट आपको जल्दी ही मिल जाएगा। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पहला प्रश्न है, मान सरोवर से कवि का क्या आशय है? उत्तर हो जाएगा, मान सरोवर से कवि का आशय है मन रूपी पवित्र सरोवर जो हमारे मन में स्थित है। हंस रूपी जीवात्मा अर्थात मनुष्य इसी सरोवर में मुक्ति रूपी मोतियों को चुग रहे हैं और वह कहीं नहीं जाना चाहते। अर्थात जो हमारा पवित्र मन है उसमें जो जीवात्मा है यानी मनुष्य की जो आत्मा है वह क्या करती है, जो मुक्ति रूपी मोती है उनको चुगती है, परमात्मा का ध्यान करती है और मुक्ति को पाने की इच्छा करती है, मोक्ष को पाने की इच्छा करती है और कहीं भी जाना नहीं चाहती। अगला प्रश्न है, कवि ने सच्चे प्रेमी की क्या कसौटी बताई है? उत्तर है, कवि ने सच्चे प्रेमी की यह कसौटी बताई है कि उसका मन विकार रहित तथा पवित्र होता है। इसका असर मिलने वाले पर पड़ता है। ऐसे प्रेमी से मिलने पर मन की अपवित्रता, दुख और सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। अर्थात जो सच्चे प्रेमी होते हैं उनका जो मन है उसमें कोई विकार नहीं होता, अशुद्धि नहीं होती, पवित्र मन होता है। और ऐसे प्रेमी से जिसका भी मिलन होता है उस पर भी इन बातों का असर पड़ता है। यानी कि ऐसे प्रेमी से मिलने पर सामने वाले व्यक्ति का मन भी पवित्र हो जाता है, उसके सारे दुख दूर हो जाते हैं, उसके मन की अपवित्रता खत्म हो जाती है और उसके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, तीसरे दोहे में कवि ने किस प्रकार के ज्ञान को महत्व दिया है? तो यहाँ पर उत्तर है, तीसरे दोहे में कवि ने सहज ज्ञान को महत्व दिया है। वह ज्ञान जो सहजता से सुलभ हो, हमें उसकी साधना करनी चाहिए। तीसरा दोहा हमने पढ़ा था ना, जहाँ पर कबीरदास कहते हैं कि मनुष्य को ज्ञान रूपी हाथी पर सवारी करनी चाहिए और सहज साधना रूपी गलीचा बिछाना चाहिए। अर्थात जो ज्ञान का मार्ग है वो कैसा होना चाहिए? बहुत ही सहज होना चाहिए, क्योंकि ज्ञान की प्राप्ति किसी को ऐसे ही नहीं हो जाती है। तो सहजता से होना चाहिए, बहुत उसमें आडंबर, दिखावा, ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे ज्ञान को प्राप्त करें जो सुलभ हो, सहज हो। अगला प्रश्न है, इस संसार में सच्चा संत कौन कहलाता है? उत्तर है, जो भक्त मोह, माया, लोभ, सुख दुख, लाभ हानि, ऊंच नीच, अच्छा बुरा, दिखावे इत्यादि से दूर रहकर निष्पक्ष भाव से ईश्वर की आराधना करता है, संसार में वही सच्चा संत कहलाता है। अर्थात भक्ति तो सभी करते हैं, लेकिन लोगों के अंदर क्या होता है, लोग लोभ में, मोह माया में, अच्छा बुरा में कि यह चीज़ अच्छी है बुरी है, कभी दुखी होते हैं कभी सुखी होते हैं, पक्ष विपक्ष में पड़े रहते हैं, अर्थात विभिन्न धर्मों को मानते हैं, अपने को श्रेष्ठ दूसरे को नीचा दिखाना, कुल की चिंता करते हैं कि यह उच्च कुल का है यह नीच कुल का है इत्यादि। ये जो सारी चीज़ें हैं क्या है, मन के विकार हैं, अपवित्रता है। तो ऐसा मनुष्य जो इतनी अपवित्रता रख के भक्ति करे तो वह सच्चा संत नहीं होता। सच्चा संत वह मनुष्य होता है जो इन सब विकारों से अपने मन को दूर रखता है, इन सब चीज़ों का प्रभाव जिस पर नहीं पड़ता और निष्पक्ष भाव से केवल ईश्वर की आराधना करता है, सच्चे मन से भक्ति करता है, वही व्यक्ति सच्चा संत कहलाता है। अगला प्रश्न है, अंतिम दो दोहे के माध्यम से कबीर ने किस तरह की संकीर्णताओं की ओर संकेत किया है? तो यहाँ पर उत्तर होगा, अंतिम दो दोहे के माध्यम से कबीर जी ने समाज में व्याप्त धार्मिक संकीर्णता, समाज की जात पात की संकीर्णता की ओर संकेत किया है। जैसे अपने अपने मत को श्रेष्ठ मानने की संकीर्णता और दूसरे की धर्म की निंदा करने की संकीर्णता, ऊंच नीच को बढ़ावा देने और ऊंचे कुल के अहंकार में जीने की संकीर्णता। ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये मन की संकीर्णताएं हैं कि मेरा ही धर्म श्रेष्ठ है, दूसरे का बेकार है, मैं तो ऊंचे कुल में जन्मा हूँ, बाकी तो नीच हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो अपने मन में रखते हैं वह कैसे हैं? संकीर्ण मन वाले हैं। और हमने जो साखियाँ पढ़ी थी उसमें जो लास्ट के दो दोहे हैं, कबीर ने हम सबका ध्यान इसी चीज़ पर इंगित किया है, इन सारी संकीर्णताओं के बारे में बताया है। अगला प्रश्न है, किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके कुल से होती है या उसके कर्मों से? तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर उत्तर होगा, किसी व्यक्ति की पहचान उसके कर्म से होती है, कुल से नहीं। जो व्यक्ति ऊंचे कुल में जन्म लेकर बुरे कर्म करता है तो वह निंदनीय हो जाता है। इसके विपरीत यदि साधारण परिवार में या साधारण कुल में जन्म लेकर कोई व्यक्ति अच्छे कर्म करता है तो समाज में आदरणीय बन जाता है। सूरदास, कबीरदास, तुलसी इत्यादि एक साधारण से परिवार में जन्मे पर अपने अच्छे कर्मों से आदरणीय बन गए। इसके विपरीत कंस, दुर्योधन, रावण आदि बुरे कर्मों के कारण निंदनीय हो गए। अर्थात व्यक्ति अपने कर्मों से माना जाता है, कर्मों से ऊंचा होता है, ना कि ऊंचे कुल में जन्म लेने से। जैसे कि यहाँ पर आपने उदाहरण देख लिया कि जो सूर, Kabir, तुलसी और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो छोटे परिवार में या नीच कुल में जन्म लिए, लेकिन उन्होंने इतने अच्छे कर्म किए कि आज भी संसार उनको याद करता है, उनको महान कहता है। वहीं पर रावण, कंस, दुर्योधन ये लोग कितने बड़े-बड़े महाराज के पुत्र थे और कितने अच्छे कुल में इनका जन्म हुआ था, लेकिन इनके कर्म कैसे थे? बहुत ही बुरे थे। तो आज भी समाज इनको निंदित करता है, इनके प्रति घृणा का भाव रखता है, इनको अच्छा नहीं कहता। तो इसलिए कर्म ऊंचे होते हैं, कुल नहीं। अगला प्रश्न है, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। हस्ती चढ़िए ज्ञान को, सहज दुलीचा डारी, स्वान रूप संसार है, भूकन दे झकमारी। तो यहाँ पर उत्तर होगा, प्रस्तुत दोहे में Kabir दास जी ने ज्ञान को हाथी की उपमा तथा लोगों की प्रतिक्रिया को स्वान यानी कि कुत्ते का भौंकना कहा है। इस दोहे का काव्य सौंदर्य है। यहाँ पर रूपक एवं उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है, दोहा छंद का प्रयोग किया गया है, सधु कक्कड़ी भाषा का प्रयोग किया गया है, शास्त्रीय ज्ञान का विरोध करके सहज ज्ञान को महत्व दिया गया है, झख मार जैसे मुहावरे का सुंदर प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर हमने साखी से संबंधित सारे प्रश्नों के उत्तर देख लिए हैं। होपफुल कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.